The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the live TV और मैं हूं आपके साथ मुनमुन रहमान। बीजेपी सांसद और डब्ल्यूएफआई के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ गईं। अपने आप को पाक साफ बताने वाले बृजभूषण सिंह को लेकर अब एक इंटरनेशनल रेफरी ने गवाही दी है। उन्होंने भी वही बताया है जो लगातार महिला पहलवान बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर आरोप लगा रही हैं। इंटरनेशनल रेसलिंग के रेफरी जगबीर सिंह ने एक बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने एक टीवी चैनल से इंटरव्यू में बातचीत करते वक्त बताया है कि किस तरीके से बृजभूषण शरण सिंह जो है वो महिला पहलवानों को वहां भी छूता आया है जहां पर उन्हें नहीं छूना चाहिए। इसी के साथ उन्होंने कई घटनाओं का जिक्र करके बताया भी कि बृजभूषण शरण सिंह किस तरीके से महिला पहलवानों को हमेशा से ही अनकंफर्टेबल महसूस कराता है। कभी फोटो खिंचवाते वक्त, कभी डिनर करवाते वक्त इस तरीके की चीजें जो हैं उन्होंने अपने आंखों से देखी हैं। अब उनके इस खुलासे से हड़कंप मच गया है, क्योंकि अपने आप को पाक साफ बताने वाले बृजभूषण शरण सिंह की अब जो मुश्किलें हैं वो लगातार बढ़ रही हैं। बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ कार्रवाई की लगातार मांग की जा रही है। महिला पहलवान दिल्ली के जंतर मंतर पर भी उन्होंने धरना दिया, लेकिन उसके बाद उनका धरना प्रदर्शन वहां से हटा दिया, खत्म कर दिया, वहां से जो है टेंट हटा दिए गए। हालांकि इसके बाद भी वो आंदोलन करने की लगातार चेतावनी दे रही हैं और आंदोलन लगातार कर रही हैं। गिरफ्तारी की मांग की जा रही है, लेकिन उसके बावजूद भी आरोप लग रहे हैं कि इसको लेकर जानबूझकर कोई कार्रवाई जो है वो नहीं की जा रही। वहीं बीजेपी की बात करें तो बीजेपी के तमाम नेता और नेत्रियां भी इस मामले को लेकर चुप हैं। हालांकि अनुराग ठाकुर जो है वो पहलवानों से बातचीत करके मिल रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कोई निष्कर्ष नहीं निकल रहा है। अब जब इंटरनेशनल रेफरी ने खुलासा किया है और ये बात कही है कि बृजभूषण शरण सिंह महिला पहलवानों को असहज महसूस करवाता है, जहां नहीं छूना चाहिए था वहां भी छुआ है, तो उसे लेकर कई तरह की चीजें जो हैं वो साफ हो गई हैं। सबसे पहले आपको खबर दिखा रहे हैं, एबीपी का ट्वीट आप अपनी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, जिसमें खबर को शेयर करते हुए लिखा है, बीजेपी सांसद और भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह की मुश्किलें अब बढ़ने वाली है। पहलवानों के आरोपों के बाद इंटरनेशनल रेसलिंग के रेफरी जगबीर सिंह ने बड़ा खुलासा किया है। पहलवान लगातार बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं, जिसे लेकर वो कभी मार्च कर रहे हैं, कभी प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कार्रवाई नहीं की जा रही है। लेकिन अब जब इंटरनेशनल रेफरी ने जिस तरीके से अब बृजभूषण शरण सिंह को लेकर खुलासे किए हैं, उसे लेकर अब कई तरह के सवाल जो हैं वो खड़े हो रहे हैं कि आखिरकार बृजभूषण शरण सिंह पर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही। इसी के साथ एबीपी की खबर भी आपके सामने रख रहे हैं, जिसमें पूरी जानकारी दी है। उन्होंने इंटरव्यू देते वक्त क्या कुछ कहा है, किन बातों का जिक्र किया है, क्या खुलासे किए हैं, वो भी आपके सामने रख रहे हैं। इसकी हेडलाइन में लिखा है कि wrestler protest बृजभूषण सिंह पर सबसे बड़ी गवाही, पहलवानों के साथ क्या-क्या हुआ, रेफरी ने बताई पूरी कहानी। तो इंटरनेशनल रेफरी ने पूरी की पूरी कहानी बताई, कई बड़े खुलासे किए। 2013 की एक घटना का जिक्र करते हुए भी उन्होंने कई तरह की बातें उठाई, तो पूरा खुलासा उन्होंने कहा है। और इसी के साथ जो गवाही है उनकी, वो कहीं ना कहीं जो पहलवानों के आरोप हैं उन पर मोहर लगाती है। खबर में देखिए आगे लिखा है, बीजेपी सांसद और भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह की मुश्किलें बढ़ने वाली है। अपने आप को पाक साफ बताने वाले बृजभूषण सिंह की सच्चाई अब सबके सामने आने वाली है, या फिर यूं कहें कि सामने आ गई है। महिला पहलवानों के आरोपों के बाद इंटरनेशनल रेसलिंग के रेफरी जगबीर सिंह ने एक बड़ा खुलासा किया है। इन्होंने जो बातें कही हैं वो आपको बताते हैं। 25 मार्च 2022 को सीनियर एशिया कुश्ती चैंपियनशिप की ट्रायल हुई थी। ट्रायल खत्म होने के बाद जब फोटो सेशन हुआ तो इस दौरान एक महिला खिलाड़ी को बृजभूषण सिंह ने गलत तरीके से टच किया था। फिर महिला पहलवान दूर जाकर के खड़ी हो गई। इंडिया टीवी पर दिए एक इंटरव्यू के दौरान इंटरनेशनल रेसलिंग के रेफरी जगबीर सिंह फोटो सेशन की घटना के दौरान कुछ ही दूरी पर खड़े थे। उन्होंने महिला खिलाड़ी की बात का समर्थन किया है। तो यहाँ पर वो इंडिया टीवी को एक इंटरव्यू दे रहे थे जिसमें उन्होंने ये बातें कही। उन्होंने बताया कि 25 मार्च 2022 को जब सीनियर एशिया कुश्ती चैंपियनशिप की ट्रायल हो रही थी, उस दौरान फोटो सेशन हो रहा था, तो उस दौरान एक महिला पहलवान जो है बृजभूषण सिंह के बराबर में खड़ी होती है, लेकिन बृजभूषण सिंह उस महिला को, महिला पहलवान को अनकंफर्टेबल फील करवाता है, उसे गलत जगह टच करता है, जिसके बाद वो असहज हो जाती है, अनकंफर्टेबल हो जाती है और उससे दूर जाकर के खड़ी हो जाती है। खुद इंटरनेशनल रेफरी जगबीर सिंह इस बात को कह रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो महिला पहलवान लगातार बृजभूषण शरण सिंह पर उत्पीड़न, यौन, यौन उत्पीड़न के आरोप लगा रही थी, लगातार कह रही थी कि वो ट्रायल के नाम पर आ, बात करने के बहाने किस तरीके से उन्हें गलत जगह पर छूता है, ये वही बात जो है इंटरनेशनल रेफरी जगबीर सिंह कह रहे हैं। तो यहाँ पर कई चीज़ें जो हैं वो साफ हो जाती हैं। अब इस खुलासे के बाद बृजभूषण शरण सिंह को लेकर क्या चीज़ें सामने आएंगी, उनकी कार्रवाई में, उनके खिलाफ कार्रवाई तेज होगी या नहीं होगी, ये देखना होगा। आगे खबर में लिखा है कि रेफरी जगबीर सिंह ने बताया कि फोटो सेशन के फोटो सेशन के पहले महिला पहलवान बृजभूषण सिंह के बगल में खड़ी थी, लेकिन वो अचानक से वहां से हटी। उस समय वो असहज दिखाई दे रही थी और कुछ प्रतिक्रिया भी दे रही थी। जगबीर सिंह ने कहा कि मैं लखनऊ और फुकेट दोनों जगह था जहां बृजभूषण सिंह ने महिला पहलवानों को असहज कर दिया, यानी कि अनकंफर्टेबल कर दिया। बृजभूषण सिंह महिला पहलवानों को गलत जगह टच करते, ट्रायल के नाम पर, डिनर के नाम पर, फोटो सेशन के नाम पर उनसे छेड़छाड़ करते, जिसके बाद महिला अनकंफर्टेबल हो जाती और वहां से हट जाती, जिसकी गवाही अब इंटरनेशनल रेफरी जगबीर सिंह खुद दे रहे हैं। आगे लिखा है, उन्होंने 2013 की एक घटना का भी जिक्र किया है। 2013 में भी इसी तरह की चीज उन्होंने अपनी आंखों से देखी, जब डिनर के वक्त बृजभूषण सिंह जो हैं वो नशे में थे और उन्होंने महिला को गलत जगह टच किया। यहाँ पर देखिए लिखा है, 2013 की एक घटना का जिक्र करते हुए रेफरी जगबीर सिंह ने बताया कि थाईलैंड में जूनियर एशिया चैंपियनशिप हुई थी, वहां भी बृजभूषण शरण सिंह गए हुए थे। इस दौरान भारतीय खिलाड़ियों को कहा गया कि उन्हें आज भारतीय डिनर करवाया जाएगा। डिनर के समय बृजभूषण शरण सिंह और उनके साथी नशे में थे। जब वो खिलाड़ी डिनर के लिए वहां आई तो उनके साथ जहां नहीं छूना चाहिए था वहां भी छुआ गया। तो ये वही बातें जो महिला पहलवान लगातार आरोप लगा रही हैं और उन्हीं बातों पर ये मोहर लगा रहे हैं। महिला पहलवान भी यही कहती आई हैं कि ये ट्रायल के नाम पर आ, गलत जगह छूते हैं, अपने पास बुला करके ये अलग-अलग डिमांड करते हैं, इस तरह की चीज़ें करते हैं और आपत्तिजनक बातें भी कहते हैं। उन्हीं बातों पर इंटरनेशनल रेफरी जगबीर सिंह मोहर लगा रहे हैं और खुलासा कर रहे हैं कि वाकई उन्होंने गलत जगह छुआ, ये उनकी आंखों देखी की बात है। तो इन सब पर बृजभूषण सिंह जो खुद को पाक साफ बताते हैं, जो खुद को बिल्कुल सही बताते हैं, इन आरोपों को खारिज करते हैं, उनको लेकर अब यहाँ पर जो है एक बड़ी मुश्किल हो गई है, क्योंकि इन आरोपों को लेकर इन खुलासे, इस खुलासे से जो है अब जो है हंगामा तय होना है। इसी के साथ आपको बता दें कि पहलवानों ने बृजभूषण शरण पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए हैं और वो बृजभूषण की गिरफ्तारी की मांग पर अड़े हुए हैं। फिलहाल केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर से मुलाकात के बाद पहलवानों ने अपना आंदोलन 15 जून तक स्थगित कर रखा है। पहलवानों को आश्वासन मिला है कि 15 जून तक बृजभूषण के खिलाफ चार्जशीट दायर की जाएगी। सवाल ये खड़ा होता है कि जो सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करती है, उसी सरकार में जब बेटियों पर यौन उत्पीड़न होता है और उन्हीं सरकार के मंत्री, उसी सरकार के सांसद जब इस तरह की चीजों में संलिप्त पाए जाते हैं तो कार्रवाई में इतनी देरी क्यों होती है। इसी के साथ महिला पहलवानों को जब सं-, नई संसद भवन के मार्च के दौरान जिस तरीके से खदेड़ा गया और उन्हें सड़कों पर घसीटा गया, उसे लेकर भी बीजेपी सरकार की खूब निंदा हुई और बृजभूषण शरण सिंह को लेकर तो बीजेपी सरकार की थूथू हो ही रही है। सर्वों में भी यही बात सामने आ रही है कि बृजभूषण सिंह के मामले को लेकर बीजेपी को नुकसान जो है वो चुनाव में उठाना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पर बात जो है वो देश की बेटियों की है जो कभी, अ, मेडल लेकर आया करती थी, लेकिन आज वो अपने साथ हो रहे यौन उत्पीड़न और अन्याय के खिलाफ लगातार आवाज उठा रही हैं, लेकिन अफसोस उनका कोई भी सुनने वाला जो है वो नहीं है। इसी के साथ बृजभूषण शरण सिंह पर जो इंटरनेशनल रेफरी ने गवाही दी है, खुलासा किया है, उसे लेकर भी कई तरह के सवाल अब सरकार और बृजभूषण सिंह, अ, बृजभूषण सिंह पर खड़े होते हैं। आप इस पूरे मामले को लेकर क्या सोचते हैं? जिस तरीके से बृजभूषण सिंह शुरू से ही खुद को पाक साफ बता रहा है, खुद को सही बता रहा है, अब जब इंटरनेशनल रेफरी ने गवाही दे दी है और उसने साफ-साफ कहा है कि मैंने देखा है अपनी आंखों से कि किस तरीके से वो असहज महसूस करवा रहा था महिला पहलवानों को, एक नहीं बल्कि 2 से 3 घटनाओं का जिक्र उन्होंने किया है, उसे लेकर क्या सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।
The Live TV, सच सबसे आगे।